नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अमरीश और और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम पुरुषों के एक ऐसे गुप्त रोग के बारे में बात करने वाले हैं जो बहुत ही कॉमन हो गया है। रोग का नाम है दोस्तों eretile dysfunction, यानी napunsakta का रोग। दोस्तों, ये सभी जानते हैं कि napunsakta किसे कहते हैं, लेकिन napunsakta आती कैसे है, इस video में हम आपको napunsakta की पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। यदि आपने ये वीडियो पूरी देख ली तो आपके बहुत पैसे बच जाएंगे। इस video में हम napunsakta के लक्षण क्या होते हैं, napunsakta कैसे दूर करें या napunsakta का एक अच्छा सा इलाज इसमें बताने वाले हैं। लेकिन कुछ लड़के ऐसे होते हैं जिनकी शादी भी नहीं हुई है और अब तक सेक्स भी नहीं किया है, उनके मन में बैठा रखा है कि तुमको तो napunsakta हो चुकी है। जिस चीज़ को अभी तक यूज ही नहीं किया है उसके बारे में कैसे पता चलेगा कि napunsakta है, napunsakta है या नहीं है। तो दोस्तों, इसी के बारे में video में पूरी जानकारी देंगे। पूरी video दोस्तों ध्यान से देखिए, आपको बहुत अच्छी और बहुत फ़ायदेमंद जानकारी मिलने वाली है। तो अब हम जानेंगे eretile dysfunction क्या होता है, यानी napunsakta किसे कहते हैं। ये अधिकांश पुरुषों को पता है कि napunsakta क्या होती है, लेकिन फिर भी इसके बारे में हम आपको पूरी कंप्लीट जानकारी देंगे। napunsakta दो प्रकार की होती है। इनमें जो पहली होती है उसे कहते हैं मानसिक napunsakta, और जो दूसरी होती है उसे कहते हैं शारीरिक napunsakta. तो पहले हम मानसिक napunsakta किसे कहते हैं इसके बारे में जानेंगे। वे पुरुष जिनका शरीर तो बिल्कुल ठीक होता है, लेकिन सेक्स करते समय वे मन से घबरा जाते हैं, यानी उनके मन में सेक्स करने से पहले एक अजीब प्रकार का डर आ जाता है। इसी कारण उनके जो लिंग में तनाव होता है वो एकदम कम हो जाता है। उसके बाद वे अपनी महिला पार्टनर के साथ सेक्स नहीं कर पाते हैं। आज के समय अपने देश में 80 से 85% लोग मानसिक napunsakta से बीमार हैं, यानी वे शारीरिक रूप से बिल्कुल ठीक होते हैं, केवल मानसिक प्रॉब्लम की वजह से ही वे सेक्स नहीं कर पाते हैं।
इसके बाद बात करते हैं शारीरिक napunsakta किसे कहते हैं। वे पुरुष जो मानसिक रूप से तो बिल्कुल ठीक होते हैं, न इनको घबराहट होती है न टेंशन होती है, लेकिन शारीरिक रूप से कमज़ोर होते हैं। उनके मन में तो सेक्स आता है लेकिन शरीर साथ नहीं देता। सेक्स करने से पहले उनके लिंग में तनाव नहीं आता है। लाख कोशिश करने के बाद भी वे अपने लिंग में तनाव नहीं ला पाते हैं। इसी कारण वे अपनी महिला पार्टनर को खुश नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि napunsakta किसे कहते हैं। ये तो सब जानते हैं कि napunsakta क्या होती है, लेकिन नपुं लेकिन napunsakta कैसे आती है ये अब हम जानेंगे। तो दोस्तों, अब बात करते हैं napunsakta कैसे आती है। ये तो सभी को पता है कि napunsakta क्या होती है, लेकिन napunsakta शरीर में आती कैसे है इसके बारे में अब हम जानेंगे। पहले हम बात करेंगे मानसिक napunsakta कैसे आती है। जब कोई पुरुष पहली बार अपनी महिला पार्टनर के साथ सेक्स करता है, यदि उसके मन में ये भावना आ जाए कि मैं महिला पार्टनर को खुश नहीं कर पाया या उससे पहले फारिग हो गया, तो कहीं ना कहीं उसके मन में ये बात स्टोर हो जाती है। और जब वही पुरुष दूसरी बार महिला पार्टनर के साथ सेक्स करना शुरू करता है तो वे बातें ही उसके मन में आनी शुरू हो जाती है कि मैं पिछली बार तो उसे संतुष्ट कर नहीं पाया, पता नहीं इस बार भी कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। और यही बात उसके उसके मन में आते ही उसके लिंग का तनाव अपने आप कम हो जाता है। और जब यही बात उसके मन में बार बार आने लगती है तो वह पुरुष मानसिक napunsakta का रोगी हो जाता है। अब हम बात करेंगे शारीरिक napunsakta कैसे आती है। जो पुरुष अधिक लंबे समय तक बीमार रहता हो, शुगर का मरीज हो और शुगर की दवाई खा रहा हो, दिल का मरीज हो और दिल की रोगों की दवाई खा रहा हो, लिंग पर चोट लग जाने से या फिर ज़्यादा दबाव पड़ने पर, अत्यधिक नशा करने पर, खून की कमी हो जाने पर आदि से भी शारीरिक napunsakta आ सकती है। लेकिन इनमें जो सबसे ज़्यादा napunsakta आती है वो आती है तंबाकू के सेवन से, क्योंकि उसमें निकोटीन होता है और वह हमारे बॉडी के मेटाबॉलिज्म को डैमेज कर देता है। तो दोस्तों, अब बात करें eretile dysfunction symptoms की, यानी napunsakta के लक्षण क्या होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे मानसिक napunsakta के लक्षण की, उसके बाद बात करेंगे शारीरिक napunsakta के लक्षण की। जब कोई पुरुष अपनी महिला पार्टनर से सेक्स करना चाहता है तो सेक्स शुरू करने से पहले उसके मन में घबराहट होने लगती है।
यानी उसके मन में डर आ जाता है, वह पसीना पसीना हो जाता है, उसके मन में बुरे बुरे ख्याल आने शुरू हो जाते हैं। उसके बाद उसका शरीर पसीना पसीना हो जाता है और उसके बाद पुरुषों के लिंग का जो तनाव होता है वह एकदम बिल्कुल कम या बिल्कुल ही समाप्त हो जाता है और उसके बाद पुरुष अपनी महिला मित्र के साथ सेक्स नहीं कर पाता है। अब बात करते हैं शारीरिक napunsakta के लक्षण की। इसमें पुरुषों के मन में सेक्स तो बहुत आता है, न वो घबराता है, न उसे टेंशन होती है, न वो पसीना पसीना होता है, न ही उसका शरीर ठंडा पड़ता है। लेकिन लाख कोशिश करने के बाद भी पुरुष के लिंग में तनाव नहीं आता है। कितनी भी कोशिश करना लेकिन उसके लिंग में तनाव नहीं आता है और इस वजह से वह अपनी महिला मित्र के साथ सेक्स नहीं कर पाता है। और पुरुषों के लिंग में तनाव न आना ही शारीरिक napunsakta का लक्षण होता है। शारीरिक napunsakta हो या मानसिक napunsakta हो, टेंशन तो दोनों में ही होती है। अब आप घर पे कैसे पहचानेंगे कि मुझे शारीरिक napunsakta है या मानसिक napunsakta है? इसके लिए मैं आपको एक नॉर्मल सा ट्रिप बताता हूँ। जब भी आप सो रहे हो तो सुबह के चार या पाँच बजे के आसपास उठने से पहले यदि आपके लिंग में तनाव आता हो और अच्छा आता हो तो आप समझ लेना कि आपको सौ के सौ सौ के सौ परसेंट मानसिक napunsakta है, आपके शरीर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब हम जानेंगे दोस्तों पुरुषों में napunsakta किस विटामिन के कारण होता है, यानी पुरुषों में napunsakta किस विटामिन की कमी से आती है। इनमें जो पहला विटामिन है वह है विटामिन ई। सेकंड नंबर पे जो आता है बी कॉम्प्लेक्स। इसमें सारे इसमें बहुत सारे विटामिन होते हैं जैसे B one, B two, B three, B six, B nine आदि बहुत सारे विटामिन्स हैं। उसके बाद आता है विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन सी की कमी से पुरुषों में napunsakta आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों eretile dysfunction Exercise की। क्या आप eretile dysfunction को बिना दवाई के ठीक कर सकते हैं? तो मैं कहूँगा हाँ, लेकिन इसके लिए आपको कुछ एक्सरसाइज करनी पड़ेंगी। इनमें जो सबसे नंबर वन एक्सरसाइज है उसे कहते हैं कीगल एक्सरसाइज, और जो सेकंड नंबर की है इसमें पाँच से दस मिनट तक रोज़ाना की दौड़। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको थोड़ी सी कीगल एक्सरसाइज के बारे में नॉलेज देता हूँ। लिंग के जड़ की चारों तरफ की मांसपेशियों को कीगल कहते हैं और जब वे कमज़ोर हो जाती है तो आपके पेनिस में ब्लड फ्लो कम हो जाता है, या ब्लड फ्लो तो होता है लेकिन वो रुकता नहीं है।
अगर आप उन मांसपेशियों को मजबूत कर लेंगे तो आपका eretile dysfunction ठीक हो सकता है। अब ये करने कैसे हैं? जब भी आप बाथरूम जाते हैं, यानी कि जब भी आप पेशाब करते हैं, तो आप पेशाब करते करते पेशाब को रोकना है, दो तीन सेकंड रोकने के बाद फिर छोड़ना है, फिर उसके बाद रोकना है, फिर छोड़ना है। ठीक इसी तरह जब भी आप अपने ऑफिस में बैठे हो, अपने घर पे बैठे हो, अपने घूम रहे हो, आप कहीं पे भी कुछ भी कर रहे हो, तो आपको वैसा ही करना है जैसे आप बाथरूम को रोकते हैं। ठीक वैसे ही खिंचाव करना है जैसे आप बाथरूम को रोकने के लिए करते हैं। तीन चार सेकंड के लिए रोक कर रखिए, उसके बाद धीरे धीरे छोड़िए, उसके बाद फिर रोक कर रखिए, फिर धीरे धीरे छोड़िए। इस तरह आपको रोज़ाना दस दस मिनट सुबह दोपहर शाम करना है। जब आपकी कीगल मांसपेशियां मजबूत हो जाएंगी तो आपका जो eretile dysfunction है वो अपने आप धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। अब बताने वाला हूँ दोस्तों आपको napunsakta का एक बहुत अच्छा इलाज। ध्यान से देखना, आपकी एक एक बात समझ में आनी चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों eretile dysfunction treatment यानी napunsakta का इलाज या napunsakta कैसे दूर करें। यदि आप napunsakta दूर करने चाहते हैं यानी eretile dysfunction treatment, तो दोस्तों आपको मैं एक ऐसा ट्रीटमेंट बताने वाला हूं जिसको आप अगर यूज करेंगे तो आपकी napunsakta ज़रूर ठीक होगी। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको अपने वीर्य की जांच करा लेनी चाहिए, क्योंकि उसी से पता चलता है कि आपका इलाज कितना लंबा है, आप कितने आप कितने दिन में ठीक हो सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने सीरोटोनिन केमिकल बढ़ाने के लिए, जिसकी वजह से मानसिक napunsakta आती है, जो कि एक खुशी का केमिकल है, उसको बढ़ाना चाहिए। उसके लिए मैं आपको कुछ दवाइयाँ बता रहा हूँ जो अच्छे से मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाएगी। इसमें पहली टेबलेट का नाम है सिटेलोप्राम, सेकंड टेबलेट का नाम है फ्लुक्सेटाइन, तीसरी टेबलेट का नाम है सेरेट्रेलिन और चौथी टेबलेट का नाम है पैरोक्सेटाइन। इनमें से आप कोई भी बीस एम जी की मात्रा में खरीद लें और सुबह शाम एक एक टेबलेट का सेवन करें। इसके बाद जो सेकंड नंबर पे टेबलेट देते हैं, अगर आपके पेनिस में ब्लड फ्लो सही नहीं हो रहा, यानी कि आपके लिंग में तनाव नहीं आता है या कम आता है या आता है तो ज़्यादा देर तक रुकता नहीं है, तो ब्लड फ्लो को बढ़ाने के लिए जो टेबलेट आती है सिल्डेनफिल या टाडालाफिल, आदि बहुत सारी टेबलेट आती है। टाडालाफिल बीस एम जी की टेबलेट आपको एक गोली तीसरे दिन खानी है और इनके साथ आपको मल्टीविटामिन टेबलेट या कैप्सूल जिसमें B complex, vitamin D, vitamin E, omega, omega three fatty acid आदि हों। यह टेबलेट या कैप्सूल आपको रोज़ाना सुबह शाम दूध के साथ लेना है। दूध कम से कम आधा किलो होना चाहिए। अगर आप इन चीज़ों को, यदि आप इन दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं तो यकीनन आपका napunsakta का रोग ठीक हो सकता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का फ़ायदा ले सकें और आपको डरा कर आपके मेहनत के पैसे जो डॉक्टर उतारते हैं वे बच सकें। तो इसके साथ ही नमस्कार दोस्तों, आप।